दोस्तो बॉलिवर्ड के जाने माने एक्टर रितिक रोषन का डिवोर्स हो चुका है लेकिन अभी इनकी एक गलफ्रेंड है जिनका नाम सबाजाद है जिनकी चर्शा मीडिया में आई दिन होती रहती है दोस्तो आज की वीडियो में हम रिती ग्रोसन और उनकी गलफ्रेंट सवाजाद के एज गैप के बारे में जाने वारे हैं जिसे देखकर आपकी आखे फटी के फटी रह जाएंगी तो इसलिए आप वीडियो को एंड तक जुरूर देखिएगा और अगर आप रिती ग्रोसन के फैन हैं तो इस वीडियो को लाइक कर दिजेगा दोस्तो बॉलिवर्ड के हैंसम एक्टर रिती ग्रोसन को तो आप सब जानते ही हैं और ये बॉलिवर्ड के हाइस्ट पेड एक्टरस में से एक हैं इन्होंने अपने करियर की शुरुआत है जचार डियर्टिस्ट की थी लेकिन इन्होंने 2000 में पहली बार लेड रोल पले किया फिलम का होना प्यार से इनके पिता बॉल्वर्ड फिल्मों के एक फेमस डिरेक्टर है और जिनका नाम है राकेश रोसन दोस्तो रितिक रोसन का असली नाम रितिक रोसन नागरत है इनका जर्म 10 जनवर 1974 को मुंबई महरास्टर में हुआ और 2022 के हिसाब से ये 48 यर्स के हो चुके हैं दोस्तो रितिक रोसन ने 2000 में सुजेन खान से साधी की लेकिन 2014 में दोनों ने तलाक ले लिया और इनका ये अतलाक बोलिवूर्ड के सबसे महेंगे तलाकों में से एक है इसके साथ ही दोनों के दो बेटे भी है दोस्तो अगर बात करें रितिक रोसन की गल्फरेंड सभा अजाद गी तो सभा अजाद भी एक एक एक्टरेस है जो दिल कबड़ी और मुझे साधी करोगी जैसे सूपरेट फिल्मों में नजर आच चुकी है और इसके साथ ही ये कई बैफ सिरिज में भी काम कर चुकी है सभा का जनम 1 नौंबर 1985 को देली में हुआ और 2022 के हिसाब से ये 37 यर्स की हो गई है अगर दोस्तो आप बात करें रितिक रोशन और सभा अजाद के करेक्ट एज गैप की तो दोस्तो इन दोनों के बीच 11 यर्स 9-1-21 डेज का एज गैप है यानि कि रितिक रोशन सभा से 11 साल 9 महीने और 21 दिन बढ़े है तो दोस्तो ये थारितिक रोशन और सभा अजाद के बीच का एज गैप आपको यह वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट में जुरूर बताईएगा और दोस्तो अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और सासी चैनल को सबस्क्राइब करकर बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए